तो भाई साहब बीपीएससी ने एक लाख सत्तर हजार नियुक्तियां निकाल दी हैं और वो आदमी जो बिहार में रहकर शिक्षक नहीं बन पा रहे थे उनके लिए खुशखबरी है। और खुशखबरी ये है कि एक लाख सत्तर हजार पदों पर नियुक्तियां निकाल दी गई हैं। और जो नया नियम आया था कि बीपीएससी के तहत अब बिहार में लोग शिक्षक बन पाएंगे, तो उसी के तहत अब एक लाख सत्तर हजार नियुक्ति निकालने के बाद अब इस बात का ऐलान भी हो गया है कि आप कब से आवेदन कर सकते हैं, आपका एग्जाम कब होगा और आपका रिजल्ट कब आएगा। लगातार इस बात को लेकर जो शिक्षक अभ्यर्थी थे वो परेशान थे कि आपने नया नियम ला दिया, हम उसका विरोध कर ही रहे थे, लेकिन आप, आप अब तक अब ये नहीं बता रहे हैं कि कब परीक्षा होगा, कब नियुक्ति निकलेगी। और इसी को लेकर अब इस बात का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है कि एक लाख सत्तर हजार नियुक्तियां होंगी। पंद्रह जून से लेकर बारह जुलाई तक आप लोग आवेदन कर सकते हैं और ये सारा आवेदन ऑनलाइन होगा। अब आगे बात समझ लीजिए, आवेदन ऑनलाइन होगा तो इसका जो वेबसाइट है वो है triple W dot B P S C dot B I H dot N I C dot in. इस पर जाकर अभी तो आप इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं और उसमें जो लिंक दिया हुआ है वो जब खुल जाएगा, मतलब कि जो आवेदन की तिथि है उस वक्त से वो लिंक खुल जाएगा, तो आप वहां पर जाकर आवेदन भी कर सकते हैं। और आवेदन करते समय ही आपको अपना सारा जो प्रमाण पत्र होता है वो जमा करना होगा। और इस बार ऐसा नहीं है कि आप सोच रहे हैं कि हम कोई भी प्रमाण पत्र जमा कर देंगे और आपको बकस दिया जाएगा। अगर आपका प्रमाण पत्र गलत हुआ तो ये समझ लीजिए कि भाई साहब खेल हो जाएगा, आपको ब्लैक लिस्ट कर दिया जाएगा। और ब्लैक लिस्ट कर दिया जाएगा मतलब ये कि आप आगे से इस बहाली में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे। अब अगला सवाल जवाब ये जान लीजिए कि परीक्षा कब होगा। उन्नीस, बीस, छब्बीस और सत्ताईस अगस्त को ये परीक्षा लिया जाएगा और दिसंबर में ही इसका रिजल्ट दे दिया जाएगा। आमतौर पर होता यह है कि लोगों के मन में ये बात बैठ गया है कि बिहार सरकार कोई परीक्षा ले रही है तो समझ लीजिए कि वो टाइम पर नहीं होगा, ना एग्जाम टाइम पर लिया जाएगा, ना रिजल्ट टाइम पर दिया जाएगा। और इसी को लेकर सबसे ज्यादा चिंता होती है छात्रों को, अभ्यर्थियों को। और इस बार जब प्रेस कॉन्फ्रेंस किया जा रहा था बीपीएससी के तरफ से तो साफ-साफ ये बताया गया कि ऐसा कुछ भी नहीं होगा। पंद्रह जून से लेकर बारह जुलाई तक आप आवेदन दीजिए। अगस्त में उन्नीस, बीस, छब्बीस, सत्ताईस को आपका एग्जाम होगा और उसके बाद दिसंबर में आपका रिजल्ट आना ही आना है, इसमें कोई भी कोताही नहीं की जाएगी। और हमने आपको बता दिया, फिर से आपको वेबसाइट बता दे रहे हैं जहां पर जाकर आप नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद आप उस डेट का इंतजार करिएगा जिस दिन वो डेट खुलेगा, मतलब कि वो लिंक जो होता है वो एक्टिव हो जाएगा, आप वहां पर जाकर वो अपना आवेदन फॉर्म भर सकते हैं। वेबसाइट है triple W dot B P S C dot B I H dot N I C dot in. अब इसके अलावा कई और सवाल हैं जिसके जवाब आपको देते हैं हम। पहला सवाल ये कि किन किन पदों पर भर्ती होगी, मतलब कि कौन कौन से क्लास के लिए। कक्षा एक से लेकर पांच तक के लिए उनासी हजार नौ सौ।
नौ पद स्वीकृत हुए हैं। कक्षा नौ से दस के लिए बत्तीस हजार नौ सौ सोलह पद स्वीकृत हुए हैं। कक्षा ग्यारह और बारह के लिए संतावन हजार छह सौ दो पद स्वीकृत हुए हैं। और इसके बाद आप समझ लीजिए कि देखिए जो क्वालिफाइंग अंक होगा वो कितना होगा। जो जनरल कैटेगरी के लोग हैं उनके लिए चालीस परसेंट है, ओबीसी के लिए छत्तीस पॉइंट पांच परसेंट है, ईबीसी के लिए चौंतीस है और एससी एसटी महिला दिव्यांग के लिए बत्तीस परसेंट है। मतलब कि आप इतना अंक लाएंगे तो आप शिक्षक बन जाएंगे। अब आते हैं आवेदन शुल्क पर, मतलब कि जो आप फॉर्म भरेंगे तो कितना पैसा देना होगा। जो जनरल कैटेगरी के लोग हैं उनको देना पड़ेगा सात सौ पचास रुपया और जो लोग एससी एसटी हैं उनको देना पड़ेगा दिव्यांग के साथ मात्र दो सौ रुपया। अब आइए सबसे मेन बात पर कि आपको तनख्वाह कितनी मिलेगी। जो लोग प्राइमरी स्कूल में पढ़ाएंगे, मतलब कि क्लास एक से लेकर क्लास पांच तक, उनको पच्चीस हजार रुपए का वेतन मिलेगा। इसके अलावा जो भत्ता मिलता है वो मिलेगा और इसके अलावा जो नया पेंशन योजना है उस नियम के अनुसार उनको पैसा मिलेगा। जो मिडिल स्कूल वाले हैं, मतलब नाइन से टेन तक, उनका मूल वेतन जो होता है, बेसिक सैलरी जो है, उनको मिलेगा इकतीस हजार। इसके अलावा भत्ता मिलेगा और नया पेंशन पॉलिसी के अनुसार उनको मिलेगा। अगला है हायर सेकेंडरी, मतलब ग्यारह बारह, उनका जो प्राइमरी सैलरी होगा, बेसिक सैलरी होगा, वो है बत्तीस हजार रुपया। मतलब कि नाइन टेंथ को इकतीस था पर इनको बत्तीस है। बत्तीस हजार के बाद जो भत्ता मिलता है वो भत्ता मिलेगा और भत्ता के बाद आप समझ लीजिए कि जो नया पेंशन योजना है इनको ही मिलेगा। इसके अलावा बीपीएससी ने कहा है कि जो सवाल पूछे जाएंगे परीक्षा में वो पूरा का पूरा सवाल होगा एनसीईआरटी से संबंधित, क्योंकि देखिए एनसीईआरटी किताब ही पढ़ाया जाता है और एनसीईआरटी के ही संबंधित यहां पर जो भी सवाल पूछे जाएंगे वो पूछे जाएंगे। इसके अलावा जो मुख्य परीक्षा पहले होता था उसमें एक सौ बीस, एक सौ पचास सवाल पूछे जाते थे, लेकिन इस बार एक सौ बीस सवाल ही पूछे जाएंगे और आपको दो घंटे का समय दिया जाएगा। मतलब एक सौ पचास सवाल के लिए दो घंटे मिलते थे, अब एक सौ बीस सवाल के लिए भी दो ही घंटे मिलेंगे, तीस सवाल कम कर दिया गया है। एक बड़ा सवाल यह है कि क्या क्या है, जो कौन कौन से लोग आवेदन कर सकते हैं। तो पहला बात ये जान लीजिए कि देखिए S T T, T E T सब अनिवार्य है। इसमें एक बड़ा सवाल ये था कि बीएड या डीएलएड अगर किसी का नहीं हुआ है या होने वाला है, उनका रिजल्ट नहीं मिला है, तब क्या वो लोग परीक्षा दे सकते हैं? इसका जवाब ये है कि देखिए अगस्त दो हज़ार तेईस तक, अगर इकतीस अगस्त दो हज़ार तेईस तक आपका बीएड या डीएलएड परीक्षा हो जाता है, अगर आपको ये पता है कि हो जाएगा, तब आप एग्जाम दे सकते हैं, वरना आप एग्जाम नहीं दे सकते हैं। इसके अलावा आखिरी सवाल का जवाब जान लीजिए। अगर किसी को लगता है कि वो प्राइमरी में भी भर ले, वो मिडिल क्लास में भी भर ले और वो हायर सेकेंडरी भर ले, मतलब कि कक्षा एक से लेकर पांच तक, नौवां दसवां भी और ग्यारह बारहवीं का भी टीचर अगर बनना चाहता है कोई एक आदमी ही, तो इसमें उसको छूट है। वो तीनों परीक्षा का आवेदन भरे और तीनों परीक्षा अलग अलग दिन लिया जाएगा और जिसमें उसका सिलेक्शन होगा उसमें वो मास्टर जी बन जाएंगे। बाकी जैसे जैसे अपडेट आएगा आपको हम बता देंगे। फिलहाल एक लाख सत्तर हजार जो रिक्तियां हैं वो निकल गई हैं, अलग अलग पदों पर निकली हैं, मतलब कि मिडिल स्कूल के लिए, प्राइमरी स्कूल के लिए और हायर सेकेंडरी के लिए। और इसमें भरने का जो पूरा वो था शेड्यूल था, हमने आपको बता दिया। आप 15 जून से लेकर 12 जुलाई तक इसको भर सकते हैं। शुल्क हमने बता दिया सात सौ पचास रुपए जनरल के लिए, दो सौ रुपए एस सी, एस टी और दिव्यांग के लिए। बाकी जैसे ही कोई नया अपडेट आएगा आपको मितला करेंगे। मेरा नाम प्रशांत राय है, आप Janta Junction देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।